सो, Animal का teaser finally आ गया और teaser देखने के बाद ना सिर्फ एक ही चीज मेरे दिमाग में आ रही है, वो ये है कि MASTERPIECE is written all over it. भाई साहब क्या teaser है, मतलब यार यूं कह सकते हो कि ये इंडिया की आज तक जितनी भी मूवीज बनी है ना, जितने भी teaser आप लोगों ने देखे, ये सबसे बेस्ट है, मतलब अल्टीमेट है, एक नंबर है यार, बहुत ही ज्यादा बढ़िया। मतलब एक इतने से teaser में इतने सारे इमोशंस है, ओ my God, मतलब जो एक्सपेक्ट किया था ना उससे भी 200 गुना ऊपर का लेवल है ये। मतलब भाई ये मूवी ना फाड़ के रख देगी, मतलब मजा आने वाला है इसको थिएटर्स में देखने में। भाई हर एक चीज एक नंबर है, चाहे वो डायलॉग डिलीवरी हो, चाहे वो स्टोरी का जो हमें थोड़ा बहुत एसेंस मिलता है, चाहे वो हो, चाहे बीजीएम हो, ओ भाई, चाहे वो हो ना वो जो डायलॉग है, बुरा जो वेखन मैं चला बुरा ना मिलिया कोई, जो खोजा अपना मन तो मुझसे बुरा ना कोई। भाई उस दोहे का क्या यूज किया है, मजा आ गया भाई, दिल खुश हो गया ये देख के सच में। देखो यार teaser के स्टार्टिंग में वो जो सीन आता है ना, जब Anil Kapoor जो है अपने बेटे यानी Ranbir Kapoor को थप्पड़ लगा रहा है, भाई वो रिएक्शन देखा क्या गजब का था। मतलब बंदे को गुस्सा आ रहा है पर वो स्माइल कर रहा है, मैं कहा भाई <laughs> खतरनाक होने वाली है। और फिर जो है Ranbir Kapoor का जो गीतांजलि के साथ वो डायलॉग चल रहा है, वो कह रहा है ना तुम मुझसे कुछ भी पूछ लो, पॉर्न देखता है कि नहीं देखता है, लड़की झुकती है तो देखता हूँ कि नहीं देखता हूँ, चेकआउट करता हूँ कि नहीं करता हूँ, मैं सब बता दूंगा, बस ये मत पूछना। और वो अपने फादर के लिए कह रहा है ना, मतलब एक सीन पहले दिखाया कैसे थप्पड़ खा रहा है और अगला सीन ये है कि my father is the best father in the world. तो मतलब ये जो बाप बेटे का रिलेशन है ना भाई, बड़ा कैड़ा होने वाला है। मतलब बाप बहुत स्ट्रिक्ट है और उस स्ट्रिक्टनेस की वजह से बेटा जो है गलत राह पे निकल जाएगा, बट बेटे को ये प्रूफ करना है कि बाप की नज़र में कि मैं बहुत अच्छा हूँ। और मतलब एक वियर्ड सा रिलेशनशिप है, मतलब बाप भी बहुत अच्छा नहीं होगा बेटे के लिए, ठीक है, समाज के लिए अच्छा हो वो अलग बात है, बट बेटे के लिए उतना अच्छा नहीं है। और वो you know मार पीट के रखता है बेटे को, और बेटे के दिमाग में ये बैठ गया कि भाई बाप अच्छा है, पर बाप अच्छा नहीं है, और इनसाइड उसको भी पता है कि बाप अच्छा नहीं है, बट भाई बहुत वियर्ड सा, मतलब ये सिचुएशन ना बड़ी इंटरेस्टिंग है, ठीक है। तो मेरे को Ranbir Kapoor का पहले वाला जो लुक दिखाया है ना, जो वो यूं कह लो कि एक तो उसका स्कूल टाइम का लुक है, फिर एक उसका थोड़ा जवानी का है, क्लीन शेप वाला एकदम परफेक्ट लग रहा है। और उसके बाद जो वो ट्रांसफॉर्मेशन होता है ना, वो पूरा दाढ़ी वाड़ी में सिगरेट विगरेट के साथ, ओ भाई। उसके बाद वो जो एंट्री होती है ना, और जो वाला सीन आता है, जब वो शील्ड वाला सीन आता है ना, वो रेड कपड़ा है, वो जो कुल्हाड़ी से जो है तोड़ रहा है, तोड़ रहा है बॉक्स को, बॉक्स तोड़ता है, उसके अंदर एक रेड कपड़ा है, रेड कपड़े के अंदर क्या हमें दिखता नहीं है, बट आई थिंक उसके अंदर वही शील्ड थी और सामने से भाई बहुत सारे लोग मशीन गन और गन वन क्या क्या लेके खड़े हैं उसे मारने के लिए और Ranbir Kapoor वो शील्ड लेता है और शील्ड में शायद से छोटे छोटे से जो है छेद है और छेद में जो है you know कुछ गन्स लगी हुई है जिसकी वजह से गोलियां बाहर निकल सकती है, पर Ranbir Kapoor को गोली नहीं लग सकती है और सामने वाले बंदों की फट जाती है भाई। वो मशीन गन वो पूरा नीचे गिर जाता है उनके डर के मारे और उसके बाद हमें सुनाई देती है धुएंधार गोलियों की आवाज और बाहर जो लोग खड़े हैं ना उनके भी कान में दर्द हो जाता है भाई, उनकी भी फट जाती है अंदर क्या हो रहा है। और उसके बाद जो अगला सीन आता है, Ranbir Kapoor लेटा हुआ है, उसके पूरे शरीर में खून है और आजू बाजू सब लाशें ही लाशें पड़ी हुई है भाई, गूजबम्स आ गए थे उस सीन में। और फिर वो कहता है ना, पापा ये तो अभी शुरुआत है, अभी तो बहुत कुछ होना बाकी है, उसको ढूंढना है, उसको मारना है। एंड आई थिंक यहाँ पे बात बॉबी देओल की हो रही है, लॉर्ड बॉबी की। लॉर्ड बॉबी का सीन है, बट अभी आगे बात करेंगे, फिलहाल और चीजों के बारे में बात करते। तो भाई ये भी बहुत अल्टीमेट है और ओवरऑल जो Ranbir Kapoor का जो लुक है ना भाई, आह चेरी ऑन द टॉप भाई, मजा आ गया, दिल खुश हो गया वो देख के। इतना क्लासी, इतना कैड़ा लग रहा है ना बंदा, तो बहुत बढ़िया यार। और ओवरऑल जो पूरे teaser का जो बीजीएम है भाई, दिमाग से नहीं उतर रहा है, इतना बढ़िया है। मैं जो है, मुझे याद है मैंने जैसे एक टाइम पे जब जोकर का जब ट्रेलर आया था ना भाई, मैंने उसे लूप पे लगा दिया था और मैं देखता रहता था, ठीक है, काइंड ऑफ वैसा ही जब इसका वो आया था ना, एक ऑडियो teaser आया था ना Animal का एक डेढ़ साल पहले, जिसमें वो बोलता है ना कि अगले जन्म में पापा आप बेटा बनना और मैं पापा बनूंगा और आप मुझे मेरी तरह प्यार करना, इस तरीके का जो डायलॉग था वो मैंने लूप में सुना था, इतना बढ़िया लग रहा था। उसमें जो सीटी की आवाज थी, सीटी की आवाज तो यहाँ पे भी है, मतलब बहुत ही प्यारी है। तो मैं यूं कह रहा हूँ कि जोकर का जो ट्रेलर था ना वो मैंने लूप में कई बार देखा था, मतलब पिक्चर रिलीज होने पे, होने से पहले ना मैं बावरा हो गया था। मेरे घर वाले बोल रहे थे भाई कितना सुनेगा ये, कितना देखेगा। तो सेम ही हाल ना मेरा Animal का teaser देख के होने वाला है। मैं इसे लूप पे चलाने वाला हूँ और अभी जब Animal का ट्रेलर आएगा, ओ भाई, पता है अभी मैं सोच रहा था मूवी जाने की, पर ना मैंने मूवी का जाने का प्लान कैंसिल कर दिया कि पहले मुझे इसका teaser देखना है, इसके बारे में बात करनी है, फिर देखूंगा मूवी जानी है नहीं जानी है, क्या सीन है, ठीक है। तो भाई बहुत बहुत मजा आया देख के, दिल ही खुश हो गया भाई। तो वही है कि यार इसका बीजीएम भी अल्टीमेट है, चाहे वो सीटी की आवाज हो, चाहे वो क्लैपिंग्स हो, चाहे वो पंजाबी में सॉन्ग हो, दोहा हो, कुछ भी हो, पूरा जो बैकग्राउंड स्कोर है ना कमाल का है। एंड आई थिंक जो बात Sandeep Reddy Vanga ने कही थी ना कि भाई ये मूवी में मैं बताऊंगा तुम्हें कि वायलेंस होती क्या है, तो आई थिंक सही कह रहे हैं वो, प्रूव करने वाले। बस यार सेंसर बोर्ड वाले कोई नाटक ना कर दे, अदरवाइज बड़ा मजा आने वाला है। मैं तो कह रहा हूँ और ए सर्टिफिकेट दो और बैंक दिखा जितना दिखाना है भाई, मजा आएगा देखने में। तो मुझे तो यार सब कुछ बहुत बढ़िया लगा, चाहे वो Ranbir Kapoor की परफॉर्मेंस हो, चाहे वो Anil Kapoor की परफॉर्मेंस हो, सबका ओवरऑल लुक हो, पूरा जो सेट डिजाइन है, जिस तरीके से रेड कलर का यूज किया है, सब चीज एकदम परफेक्ट, कहीं पे भी कोई भी कमी नहीं है। और लास्ट में जब बॉबी देओल के दर्शन हो जाते हैं तो भाई मजा ही आ जाता है। लॉर्ड बॉबी एकदम लॉर्ड बॉबी वाले अंदाज में है, बिना किसी खौफ के एकदम मस्त, वो चक्कू लिए हाथ में भाई <laughs> मजा ही आ गया था वो देख के भी। हाँ, थोड़ा सा लॉर्ड बॉबी का थोड़ा सा और होना चाहिए था, क्योंकि उन्होंने जो अपने उसमें प्रोफाइल में इंस्टाग्राम पे जो उन्होंने एक पिक शेयर किया है ना अपना बॉबी देओल का, मतलब खुद का जो पिक शेयर किया वो भाई बहुत खून खराबे वाला है। तो वैसा कुछ अगर teaser में देखने को मिल जाता तो मजा आता, पर अच्छा है सब कुछ अगर अभी दिखा देंगे तो भाई मूवी फीकी पड़ जाएगी ना। तो मैं कहता हूँ hold on your hold your horses, आराम से आराम से आराम से दिखाओ भाई, थिएटर में मजा आना चाहिए। और मुझे पूरा भरोसा है कि भाई एक दिसंबर को मजा आने वाला है भाई, ये मूवी फाड़ के रख देगी हर एक मूवी की, ठीक है। तो आप लोगों को ये teaser कैसा लगा, आप इस मूवी के लिए कितने एक्साइटेड हो, आप लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर लेना, और हाँ सब्सक्राइब तो कर ही देना। अब मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए मेक सम नॉइज।